हे वाईटीपीएस की हालचाल दोस्तों, आज ऐसी न्यूज लेकर के आया हूं आपके लिए कि सुन करके आपको मजा ही आ जाएगा। हां दोस्तों, फेस्टिवल सीजन स्टार्ट होने से पहले इंडियन रेलवे ने इस साल की लॉकडाउन के बाद सबसे बड़ी न्यूज सुना दी है। दोस्तों, Kalka Shimla toy train Himalayan Queen को स्टार्ट कर दिया गया है। 20 अक्टूबर 2020 से अब आप हिमालयन क्वीन toy train को बुक कर सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, आपको मैं बताना चाहता हूं कि अगर आपको shimla की एक्चुअल ब्यूटी को देखना है तो toy train से अच्छी अपॉर्चुनिटी हो नहीं सकती। और मैं हमेशा से फॉलो करता हूं, अगर आप दिल्ली से मनाली जा रहे हैं तो वॉल्वो से जाइए, एंजॉय करेंगे। और अगर आप दिल्ली से shimla के रूट पर हैं तो आप toy train से ही जाइए। इसके लिए सबसे पहले आपको न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन से कालका शताब्दी पकड़नी होगी और उसके बाद आप जा सकते हैं हिमालयन क्वीन toy train पकड़ करके कालका से shimla. दोस्तों, ये सफर इतना सुहावना होता है। आगे इस वीडियो में मेरा ये सफर भी आप देखेंगे और इसके साथ साथ मैं आपको डिटेल देने वाला हूं कालका शताब्दी के बारे में और उसके बाद हिमालयन क्वीन toy train के बारे में जो कालका से shimla आपको लेकर के जाती है। पूरी ये डिटेल्ड वीडियो होने वाली है, तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा। और इसके साथ दोस्तों, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो YTBHARAT को अभी नीचे सब्सक्राइब बटन आ रहा है, क्लिक करके सब्सक्राइब कर लो। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना। और हाँ दोस्तों, सब्सक्राइब करते टाइम एक बात का ध्यान रखना कि जब आप सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करो तो वहां पर बेल आइकन को दबाना, बेल के बाद ऑल का ऑप्शन आएगा, ऑल को जरूर सेलेक्ट करना ताकि आगे आने वाले YTBHARAT के एक से एक ट्रैवल से रिलेटेड एंटरटेनमेंट वीडियो को आप देख पाएं, जो इतना इंफॉर्मेशन आपके लिए लेकर के आते हैं, जिसको एक बार अगर आप देख लेंगे तो शायद आपको YTBHARAT चैनल पर कभी भी जाने का मन ना करे। और हाँ दोस्तों, YTBHARAT के पिछले लगभग 250 के आसपास ट्रैवल रिलेटेड वीडियो को देखने के लिए YTBHARAT चैनल पर हमेशा बने रहें। पुराने वीडियोस को देखें हमारे चैनल पर जा करके, और इससे जुड़े हुए कोई भी सवाल आपके रह जाते हैं इस वीडियो से तो आप YTBHARAT पर comment करके पूछ सकते हैं, तुरंत आपको सारे सवालों के जवाब दे दिए जाएंगे सेम डे। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो को, जिसमें हम आपको बताएंगे न्यू दिल्ली से कालका शताब्दी एक्सप्रेस के बारे में सारी डिटेल, साथ में हिमालयन क्वीन जो सिर्फ अभी एक toy train start करी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, उसके बारे में बताएंगे। इसके बाद आपको बताएंगे कि वहां पर जाकर के अगर आप पैकेज लेना चाहते हैं होटल और साइट सीइंग का, तो उसकी डिटेल आपको देंगे। और अगर आप बुक करना चाहते हैं तो बुकिंग के लिए मैं आपको ट्रैवल एजेंट का कॉन्टैक्ट नंबर भी वीडियो के टाइटल में और डिस्क्रिप्शन में देने जा रहा हूं। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो को। चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन में। आइए दोस्तों।
दोस्तों आज जान लेते हैं कालका शताब्दी के बारे में। ट्रेन संख्या है one two zero double one, new Delhi से चल के कालका पहुंचती है। कुल मिलाकर के छह स्टॉप्स होते हैं, 303 किलोमीटर की जर्नी होती है, चार घंटे पाँच मिनट में तय की जाती है। दो तरह के इसमें क्लासेस हैं, एग्जीक्यूटिव चेयर और चेयर कार। तो दो तरह की क्लासेस में आप सफर कर सकते हैं। न्यू दिल्ली से चल के ये पहुंचती है कालका, न्यू दिल्ली से स्टार्ट करती है सुबह सात चालीस पे और कालका पहुंच जाती है ग्यारह बजकर के पैंतालीस मिनट पर। उसके बाद आप toy train पकड़ सकते हैं। आइए दोस्तों ट्रेन का फेयर जान लेते हैं। नॉर्मल पर्सन बारह साल से ज़्यादा एट सिक्सटी सेवन, बच्चों के बारे में बात करें फोर सेवेंटी सिक्स, फीमेल की बात करें अट्ठावन साल से ज़्यादा फाइव वन सिक्स रुपीज़ और मेल की बात करें साठ साल से अबव फाइव नाइन्टी रुपीज़। तो दोस्तों आपके सामने है वर्ल्ड हेरिटेज toy train और मैं इसमें सफर कर रहा हूं। दोस्तों 20 अक्टूबर 2020 से लगभग सात महीनों में पहली बार हिमालयन क्वीन toy train ने पटरी पर रफ्तार पकड़ी और ये बारह दस पर इसने कालका से स्टेशन को छोड़ा और पांच बजकर के बीस मिनट पर ये shimla अपने लास्ट स्टेशन पर पहुंच गई। अब इस ट्रेन के बारे में और आपको जानकारी देना स्टार्ट करते हैं। दोस्तों Shimla toy train world heritage train है जिसने 9 नवंबर 1903 में अपने सफर को स्टार्ट किया और अब इसकी वन ट्वेंटी सेवेंथ एनिवर्सरी 9 नवंबर को आने वाली है। इसके साथ साथ आपको बता देते हैं कि अब जो toy train चल रही है उसको प्रॉपरली सैनिटाइज किया गया है, मेंटेन्ड उसको रखा जा रहा है और सारे कोविड नाइनटीन के प्रोटोकॉल्स भी फॉलो किए जा रहे हैं। यह ट्रेन नॉर्दर्न रेलवे के अंबाला डिवीजन के अंदर आती है, जिसके बारे में यह भी कहा जाता है कि यह इंडियन रेलवेज में सबसे ज्यादा फेमस toy train में से एक है। कुल मिलाकर के 96 किलोमीटर की यात्रा तय की जाती है, जिसमें 18 स्टेशन होते हैं, 880 ब्रिजेस में से निकलती है और लगभग 100 टनलों का ये सफर होता है। 100 टनल्स इस रूट पर आती हैं। कालका से shimla जाते हुए ट्रेन का नंबर है 4515 और shimla से कालका आते टाइम 4516। इसके अंदर 7 कोच होते हैं, जिसमें से 2 कोच जो होते हैं वो बहुत ही लग्जरियस होते हैं। दोस्तों एक बार जब आप इस हेरिटेज ट्रेन में बैठ जाएंगे फिर आपका मन करेगा कि हर साल आप shimla की यात्रा करें, वो भी इस toy train के अंदर। इंटरेस्टिंग होता है और अभी फिलहाल के लिए हिमालयन क्वीन को ही मंजूरी मिली है। कुछ दिनों बाद जो हमारी सारी toy train की कैटेगरी है उसको भी परमिशन मिलने वाली है और एक एक करके ये सारी toy train अपने सफर पर वापस लौटेंगी और हमको लेकर के चलेंगी shimla के बहुत ही खूबसूरत सफर पर। आप सामने अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे कितनी सुंदर वादियां हैं, सामने आपको होटल भी दिख रहा है।
और जब इस toy train में बैठते हैं और ख़ास करके हम दिसंबर की जन दिसंबर, जनवरी, फरवरी में जब स्नोफॉल पड़ती है तो यहाँ के नज़ारे ही कुछ और हो जाते हैं। चारों तरफ से वैली हमारी बर्फ़ से ढक जाती है और ऐसे लगता है कि आप किसी यूरोप के सफ़र पे चल रहे हों। इसके साथ साथ दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा पास्ट में ले जाता हूँ। toy train जो थी वो अंग्रेजों ने स्टार्ट करी थी क्योंकि वो shimla को अपनी एक ट्रैवलिंग वाली लोकेशन बनाना चाहते थे जहां पर आकर के वो गर्मियों के दिनों में रेस्ट करते थे, इसलिए इतनी सुंदर ही इस toy train को बनाया गया है कि क्या कहने। तो आप भी जाइए इस toy train की यात्रा करिए। आइए दोस्तों हिमालयन क्वीन toy train का फेयर जान लेते हैं। रेगुलर प्राइस 12 साल से अबव जो लोग हैं, एसी चेयर कार में टू सिक्सटी सेवन रुपीज़ और फर्स्ट क्लास में चार सौ सत्तर रुपीज़। बच्चों की टिकट पड़ेगी 5 साल से 11 साल के बच्चों का एसी चेयर में एक सौ दस रुपीज़, फर्स्ट क्लास में दो सौ पैंतीस रुपीज़। फीमेल की बात करें अट्ठावन साल से अबव एसी चेयर एक सौ पचास, फर्स्ट क्लास दो सौ पैंतीस। सिक्सटी, सिक्सटी साल से अबव सीनियर सिटीजन मेल एक सौ पचहत्तर रुपये, एसी चेयर फर्स्ट क्लास दो सौ पचास रुपीज़। तो दोस्तों अब स्टार्ट करते हैं आपको बताना बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यू दिल्ली से चल करके जब आप कालका से होते हुए shimla पहुंचेंगे तब आपको रिक्वायरमेंट पड़ेगी एक पहले से ही क्राफ्टेड पैकेजेस की, जिसमें आपका इंक्लूडेड है होटल का स्टे, साथ में ब्रेकफास्ट और साइट सीन भी। और इसके साथ साथ और क्या-क्या चीजें इस पैकेज में मिल रही हैं उसकी सारी डिटेल जानने के लिए बने रहिए वीडियो पर लास्ट तक। आइए शुरू करते हैं। दोस्तों इस पैकेज में क्या-क्या चीजें हैं यहाँ पर इसकी डिटेल दी गई है, इसको आप पॉज करके पढ़ते रहिएगा। मैं आपको मैं मेन मेन चीजें बताने जा रहा हूँ। इसमें लिखा गया है कि अगर आप बर्फ से ढके हुए एक ऐसे हिल स्टेशन पे जाना चाहते हैं जिस पे आपको बार-बार जाने का मन करे तो shimla से बेहतर कोई हो नहीं सकता। दो दिन की shimla की यात्रा बहुत ही जबरदस्त होती है, इसके बारे में यहाँ पे डिटेल दी गई है। If you are thinking about the most beautiful places to visit in Shimla in 2 days, you have actually come to the best place. Snow covered mountain, spectacular lakes, enjoyable climate as well as alluring greenery. Shimla gives you everything one can request. Popularly known as the queen of hill stations, the city and the places nearby never ceases to amaze with their endearing beauty. यानी कि जो हमारा दो दिन की यात्रा करना चाहते हैं ट्रैवलर, उनके लिए shimla से बेहतर कोई स्थान नहीं है। बर्फ से ढके हुए पहाड़, स्पेक्टेकुलर लेक्स और एंजॉयबल वहां का वेदर आपको अपनी ओर आकर्षित करते हैं। और ऐसी बहुत सारी चीजें हैं shimla में आसपास घूमने वाली, जिनको अगर आप देख लेंगे तो वो आपका मन मोह लेंगी। आइए आगे चलते हैं, आपको और डिटेल देते हैं। ये कुछ फोटोग्राफ्स हैं shimla की वैली की, जो मेन मॉल रोड से आपको व्यू दिखता है।
ये आप देख लीजिए, मैं तो हर साल जाता हूँ और आपको जो होटल प्रोवाइड किया जा रहा है वो भी आपका बिल्कुल आपका वैली का व्यू है जो मॉल रोड से आपको देखने का आता है। यहाँ पर आपको हम होटल प्रोवाइड कर रहे हैं Shimla nature villa, deluxe mountain view आपको रूम प्रोवाइड किया जा रहा है। बहुत ही ज़बरदस्त रूम होने वाला है ये। पैकेज में इंक्लूडेड है आपका daily breakfast at hotel, private car for all transfer and sightseeing from Shimla station, all taxes इसमें इंक्लूडेड हैं। अब इसकी आइटनरी जान लेते हैं। जब आप shimla पे पहुंचेंगे तो आपको रिप्रेजेंटेटिव वहां पर आपको मीट करेगा और आपको पहुंचा देगा आपके होटल के अंदर। उसके बाद यहाँ पर आप पॉज करके स्क्रीन देख सकते हैं। उसके बाद आप चेक इन करेंगे होटल में जो आपका मॉल रोड पर है, और मॉल रोड पर होटल में एंट्री करने के बाद आप वहाँ पर कुछ देर रेस्ट करके अपना वहाँ पर मॉल रोड के आसपास जो प्लेसेस हैं, वहाँ की जो वाइब्स हैं, उनको एंजॉय कर सकते हैं। वहाँ पर एक से एक प्लेसेस हैं मॉल रोड के आसपास घूमने के लिए। मॉल रोड अपने आप में बहुत ही अच्छा शॉपिंग का डेस्टिनेशन है, वहाँ पर आप थोड़ी मोड़ी शॉपिंग कर सकते हैं। पास में ही लक्कड़ बाजार है, वहाँ पे रिज है, द मॉल है, द लिफ्ट है, लक्कड़ बाजार है, हिमालयन बर्ड पार्क है, क्राइस्ट चर्च है, टाउन हॉल है, स्कैंडल पॉइंट है, गेटी हेरिटेज कल्चरल कॉम्प्लेक्स है। ये सब आपका या तो मॉल रोड के बहुत ही नियरेस्ट है या मॉल रोड के बिल्कुल ही पास में है। तो आप अपनी यात्रा के दौरान बिल्कुल पैदल ही वॉक करके इन सब चीज़ों तक पहुंच सकते हैं और यकीन मानिए इतना ज़्यादा आप इंजॉय करेंगे जिसकी सिर्फ आप ही इमेजिन कर सकते हैं। मैं तो पहले से इन सब चीज़ों को देख चुका हूँ। नेक्स्ट डे जब आप मॉर्निंग में उठेंगे, ब्रेकफास्ट करने के बाद आपको लिया जाएगा सफ़र पर लेकर के चला जाएगा हाफ डे की shimla के पास कुफरी हिल स्टेशन पे आपको ले जाया जाएगा जो 14 किलोमीटर है shimla से, 2500 मीटर की ऊंचाई पर है। इसके साथ साथ आप विजिट करेंगे Indira bungalow and Himalayan zoo, लेकिन इसमें है कि वो मंडे को क्लोज होता है। You can also take a pony ride to Mashu peak की आप एक छोटी सी राइड ले सकते हैं और आफ्टरनून में आप विजिट कर सकते हैं Viceroy Lodge, former residence of British Viceroy of India का जो है स्थान है, लॉज है। उसके बाद आपको ड्रॉप कर दिया जाएगा मॉल रोड पर आपके होटल में। Attraction of the mall road यहाँ पर मैंने आपको बता ही दिया क्या क्या अट्रैक्शन है, पहले ही बता दिया। आपका shimla चर्च है, Scandal Point, Gaiety theatre, town hall, shopping evening. उसके बाद आपको वापस होटल में जो है वो रात बितानी होगी, एंजॉय करना होगा। उसके बाद थर्ड डे आपका जो है डिपार्चर होगा और वहाँ से आप अपने डेस्टिनेशन के लिए जो है अपनी यात्रा को स्टार्ट कर देंगे। सुबह आप ब्रेकफास्ट करेंगे, उसके बाद आपको निकलना होगा shimla की ब्यूटीफुल मेमोरीज के साथ वापस। अब जो सबसे मेन चीज़ है इस पैकेज की कॉस्ट के बारे में बात कर लेते हैं तो फोर टू डबल नाइन पर पर्सन आपका पड़ेगा। इसमें सारे टैक्सेस इंक्लूडेड हैं और अगर आप इस पैकेज को बुक कराना चाहते हैं तो आप इसे बुक करा सकते हैं। मैं इस पैकेज की सारी जानकारी आपको यहाँ पर दे चुका हूँ और बुक कराने के लिए आपको वीडियो के टाइटल में इस ट्रैवल एजेंट का नंबर दे दिया जाएगा। इसके साथ साथ आप इस वीडियो के जहाँ पर डिस्क्रिप्शन है वहाँ पर भी ट्रैवल एजेंट का नंबर प्राप्त कर सकते हैं, देख सकते हैं, WhatsApp कर सकते हैं, उसके बाद कॉल पे बात कर सकते हैं। जो भी जानकारी लेने हो ले करके आपको और आपको अच्छा लगे तो आप इस पैकेज को बुक करा लीजिएगा। मैं तो हर साल बुक करा करके जाता हूँ इसी तरह के पैकेज आप भी बुक करा सकते हैं और टेंशन फ्री होकर के अपने सफ़र को कंप्लीट कर सकते हैं। बने रहिए YTBharat के इसी तरह के बहुत ही अगले इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और हमेशा YTBharat channel पर बने रहें। धन्यवाद दोस्तों।
सब्सक्राइब कीजिए YTBharat channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो और वो भी बिल्कुल फ्री में।